पॉर्डर पर तैनात जवानों को रक्षा सूत्र बांधे, जवान हुए अभिभूत बार्मेर, करारोर, रक्षा बंधन के पावन पर्व पर देश की अंतिम सीमा पर तैनात जवानों को रक्षा सूत्र बांधे गए सीमा जंकल्यान समिती, स्थानिया आदर्ष विद्या मंदिर और भीमबाल निकेतन के विद्यार्थी बहनों ने रविवार को गरा फौवद सीमा चौकी पर पहुँच कर डिप्ट कमांडेंट प्रतीख है गड़े सहित जवानों की कलाईयों पर रक्षा सूत्र बांद कर उनके लंबे जीवन और उजवल भविश्य की काम ना की इस दोरान जवान अपनी बहिनों को याद करते हुए स्थानिया बहिनों से राखी बंधवाते हुए अभी भूत न जराए जवाल निकेतन के बच्चे सभी इस्थानिया घडरा फारवड पहुच करके जवानों को सुब कामना दी इस दोरान जवानों के कलाईयों पर रक्षा सूत्र बांदे गए और मिठाईयां बांटे गए मैं आप से बत पूछना चाऊंगा आपको कैसा लग रहा है बहुत अ चाहे हैं इसके बारे और को बताना चाहें तो आप बताईजी सब्सक्राइब मुझे लेकिन आप असराकी बना गया मुझे बहुत अच्छा महसुच हुआ है जो हम हर एक साल की तरह आज भी मना रहे हैं यह महसुच नहीं हो रहा कि हम अकेला है हमारे साथ और लोग हम घर से दूर है तो हम वह इस अच्चा करते हैं यहाँ से जो है वह सब बच्चे आया हमको रक्षा बंदन किया अच्छा लगा बच्चा ने राखते वांदा बहुत बिसकी सी माय माता के वस्त्रों के समान वती है किसी भाव से पर्ति वर्ष रक्षा बंदन के पावन पर्व पर जवानों की कलाईया सुनी नहीं रहे इसलिए छोटे-छोटे नन्यमोने बालक और इस्थानिय ग्रामेट पर्ति वर्ष यहां आकर के जवानों के भी रक्षा बंदन बोली दिपावली की जो भी कोई पर होता है उस पर इन जवानों को उसकी कमी मैसूस नहीं होने देते यह अपने आप में एक अपना देश भक्ति और आश्ट भक्ति की परति प्रेम है जो इस सिमा पर जो हमारे जवान दिन रात अथक चोक्षी करके और रात बर जाकर के हम सब की शुरक्षा करते हैं ऐसे म इन नने मने बच्चों के मन में भी यह भाव है यह दिखाता है कि हमारा देश एक है हमारे देश की सरहत को कोई भी छू नहीं सकता इनी भावों के साथ आज आज नमसमेने या मिल करके तो यह राष्ट्र रक्षा सूत्र का यह पर रक्षा बंदन मनाया एक बारति झाल